हेलो एवरीवन, आज हम जानेंगे narco test और polygraph test का क्या मतलब होता है। तो narco test जो है उसको यूज़ किया जाता है द मेथड ऑफ narcotics. इसमें narcotics का यूज़ किया जाता है, मीन्स मेडिसिन का यूज़ किया जा सकता है और ड्रग्स का यूज़ किया जाता है to alter the consciousness of a person being questioned. जिस व्यक्ति से क्वेश्चन पूछने हैं उसका कॉन्शियसनेस को अल्टर किया जाता है। और polygraph test physiological मार्क्स पे बेस्ड है और इसमें उससे क्वेश्चन किए जाते हैं और उस पर जो उसकी फिजियोलॉजिकल कंडीशंस हैं वो मैटर करती हैं। उससे पता चलता है कि जो भी पर्सन है वो सच बोल रहा है या झूठ बोल रहा है। तो इसको हम जो polygraph test है उसको लाई डिटेक्शन टेस्ट भी कहते हैं। ये दोनों ही टेस्ट जो है इन दोनों को हम डिसेप्शन डिटेक्शन टेस्ट कहते हैं और ये दोनों ही कंसील्ड इंफॉर्मेशन को बाहर लाने के लिए किए जाते हैं। हाल ही में जो केस चल रहा है श्रद्धा आर्या, जिसके 35 पीस किए गए थे उसकी बॉडी के, तो उस केस में जो आफ्ताब है एक्यूज्ड, उससे polygraph test उस पर कंडक्ट किया गया और आफ्ताब से क्वेश्चनिंग की गई मर्डर के बारे में और उसने किस तरह से बॉडी को डिसमेंबरिंग किया। जो उसकी लिव इन पार्टनर थी श्रद्धा वाकर, उसके लिए polygraph test किया गया और narco test भी किए जाते हैं। इसी तरह के जो केसेस होते हैं उसमें लाई डिटेक्शन के लिए ये टेस्ट परफॉर्म किए जाते हैं। और polygraph test में जो फिजियोलॉजिकल और साइकोलॉजिकली जो है उससे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और उसकी जो हार्ट बीट है और उसका जो हाव भाव है उससे ये पता लगाया जाता है कि व्यक्ति सच बोल रहा है या झूठ बोल रहा है। तो ये दोनों ही टेस्ट जो हैं ये फोरेंसिक साइंस लेबोरेटरी जो है इनको कंडक्ट करती है, मेनली polygraph test. आज के इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching my video. Please subscribe my channel if you like my videos.